Hello friends, welcome back on Awaken Brains once again. आप सबका Awaken Brains पे एक बारी फिर से नए वीडियो में, लेटेस्ट वीडियो में स्वागत है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं JKPSC की। यहाँ पे आप सब्जेक्ट देख सकते हैं, Jammu and Kashmir combined competitive mains examination जो है 2021 का, वो डेफर कर दिया गया है। दोस्तों, इसको पूरा डिस्कस करने से पहले ये चैनल और ये वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इसी तरह के अपडेट्स के लिए इस चैनल को ज़रूर Subscribe करें जिसका नाम है Awaken Brains, और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो Like, Share और Comment करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को Subscribe किया है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर Share करें। तो बढ़ते हैं आगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन अभी कुछ देर पहले का है। JKPSC के बाहर की अपडेट्स में देख रहा था, पुलिस लगी हुई थी, बच्चे जमा थे, कैंडिडेट्स जमा थे, एस्पायरेंट्स जमा थे, न्यूज़ मीडिया वाले आउटलेट्स वहाँ थे। और फाइनली यहाँ पे मैं कहूँगा कि JKPSC हो, jkssb हो, कोर्ट कचहरी का चक्कर कैंडिडेट्स को काटना ही पड़ता है। अगर ऐसा हो तो jkssb या JKPSC या जितनी भी रिक्रूटिंग बॉडीज़ हैं वो कैंडिडेट्स को अकोमोडेट करने के लिए, उनकी परेशानियों को सुनने के लिए अगर खुद का एक ग्रीवियंस सेल वहाँ रखें, एक कमेटी बिठाएं, एक टीम वहाँ रखें, तो कोर्ट कचहरी के चक्कर से पहले ही कुछ ही दिनों में जिन चीज़ों का फैसला खुद कमीशन को लेना चाहिए, रिक्रूटमेंट बोर्ड या रिक्रूटमेंट जो एजेंसीज़ को लेना चाहिए, वो क्यों दर बदर भटकाते हैं बच्चों को, जिसमें उनका पैसा वेस्ट होता है, टाइम वेस्ट होता है, एनर्जी वेस्ट होता है। फाइनली वही जाकर जो बच्चा कह रहा होता और कोर्ट की तरफ से उनको जब डायरेक्शन मिलती है, फिर जाकर इनके कान खुलते हैं और फिर जाकर एजेंसीज जो हैं, कमीशन जो है, इंस्टीट्यूशंस जो है, रिक्रूटिंग एजेंसीज जो हैं, वो उसका फैसला लेती हैं। तो जो आज हुआ उसके बारे में मैं काफ़ी देख रहा था। तो यहाँ पे मैं पहले बता दूं कि ये नोटिफाई कर दिया गया है कि जो candidates Jammu and Kashmir combined competitive exam mains examination जो शेड्यूल था कल से सतारह तारीख तक, कल मार्च दस थी और सतारह मार्च तक ये एग्ज़ाम होने वाला था। ये अब एक घंटे पहले अब जो है न्यूज़ आ चुकी है। JKPSC के कमीशन के बाहर मैं देख रहा था, पुलिस खड़ी है, अंदर लाइटें जली हुई हैं और कमीशन की कमेटी बैठी हुई है और फैसला सुना रही है कि अब जी कल वाला mains एग्ज़ाम नहीं होगा। ये तमाशा नहीं तो और क्या है। अगर इन बच्चों के बारे में इन्होंने पहले ही सोचा होता, जिन्होंने ग्रीवियंस दी थी, जो वो गए थे कि इस चीज़ को अगर कोर्ट के पास वकील, जज लोग मिल के वहाँ बैठकर इस चीज़ का एनालिसिस करके बच्चों की बात को सच मानकर फिर फैसला सुनाते हैं, तो क्या कमीशन के पास इतना टैलेंट नहीं है, क्या इतनी उनके पास कैपेबिलिटी नहीं है कि वो इन कैंडिडेट्स को, जो उन्हीं के कैंडिडेट्स हैं, एग्जाम देने वाले कैंडिडेट्स हैं, उनकी ग्रीवियंस सुन लें। और वो ग्रीवियंस अगर जज को समझ आ रही है, वकील को समझ आ रही है, एक कैंडिडेट को समझ आ रही है, क्या कमीशन के इन अधिकारियों को, मेंबर्स को समझ नहीं आ रही है? उस कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन की पूरी की पूरी टीम को जो एग्जाम कंडक्ट करवाती है, क्या उनको वो चीज़ें समझ नहीं आएंगी जो कि उनको कोर्ट के उस एक फटके पे समझ आ जाती हैं? क्या बच्चे के मुंह से वो बच्चा खुद लिख कर भी दे रहा है, अगर कोर्ट को वो रिटर्न में वकील की मदद से जज को समझा रहा है और जज जो है समझ चुका है, फिर बच्चों के हक में फैसला सुना चुका है, और क्या ये चीज़ें JKSSB, JKPSC या कोई भी रिक्रूटिंग एजेंसीज खुद नहीं समझ सकती? तो क्यों ज़रूरी ये पड़ जाती है हर बार? हर बार मैं यहाँ पे बहुत सीरियस मैटर आपके साथ डिस्कस करता हूँ, जो चीज़ें इन लोगों को खुद समझनी चाहिए और खुद फैसला करना चाहिए बच्चों के हक में justice, equality and non discriminatory जो पॉलिसीज़ हैं या कंडक्ट ऑफ एग्जाम है या कोई भी आंसर की में गड़बड़ है, क्वेश्चन पेपर में गड़बड़ है, ये चीज़ें बच्चे को समझ आ रही हैं। बच्चा जो है तड़प कर बोल रहा है, उसको सुना नहीं जा रहा है। उसके बाद वो जा रहा है कोर्ट में और कोर्ट में वकील कर रहा है, वकील फिर जज को सुना रहा है, जज के सामने जो है बयानबाजियाँ होती है, फिर वहाँ पे अपना JKPSC अपना आर्ग्यूमेंट देता है, फिर बच्चे जो है फिर भी जीत जाते हैं और फिर जज का फैसला बच्चों के हक में आता है और फिर बच्चों के फैसले के बेसिस पे कमीशन को अपने फैसले बदलने पड़ते हैं। तो ये सारा ड्रामा जो है हुआ। और फाइनली मैं ये बता दूंगा कि अपडेट यही था कि कल जो mains का एग्जाम होने वाला था, कुछ बच्चे जो हैं कोर्ट में गए थे, उन्होंने वहाँ पे जो है पिटीशन फाइल की थी और उनके हक में ये फैसला आया है। छः बच्चे जो मैं अभी तक सुन रहा हूँ अपडेट जो था, अब उसके बेसिस पे और कहा जा रहा है कि बाकी सारे बच्चे भी कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं या कमीशन को उसके बेसिस पे और सारे बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को अंदर करना होगा mains एग्जामिनेशन के लिए। तो वो फ्यूचर हमारा आगे आने वाला कल बताएगा कि अब JKPSC क्या स्टेप लेता है आगे बाकी सारे कैंडिडेट्स के लिए और mains एग्जामिनेशन के रिलेटेड। तो हमारे साथ बने रहिए इसी तरह के अपडेट्स के लिए, Awaken Brains के साथ जुड़े रहिए इसी तरह के अपडेट्स के लिए। फाइनली मैं कहूँगा अगर थोड़े बहुत कैंडिडेट्स जो एग्ज़ाम जो है देने वाले थे उनको राहत एक तरफ से मिली होगी, जो थोड़ा और उनको टाइम मिलेगा, दूसरी तरफ से काफ़ी सारा बर्डन भी होता है, टेंशन भी होती है और काफ़ी सारी हरासमेंट भी होती है एक किस्म की। कुछ बच्चे जो अगर आज का रात को वो जल्दी सो गए होंगे और सोच रहे होंगे कल सुबह हमने mains एग्जामिनेशन देना है, रात को मैं नींद आराम से करूं तो सुबह उसको नोटिफिकेशन मिलेगी कि भाई mains एग्जामिनेशन आज जो है कैंसिल हो गया। तो कुछ बच्चों का बहरहाल तैयारियों का मौका मिलेगा, कुछ बच्चों को बुरा भी लगेगा। तो समहाउ इस पूरी की पूरी कन्फ्यूजन में मैं ये कहूँगा कि रिक्रूटिंग एजेंसीज और इंस्टीट्यूशंस को, कैंडिडेट्स को ये ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए कि वो कोर्ट कचहरी के चक्कर काटे, वकील और जजों के ज़रिए जो है इन एजेंसीज़ को समझाए कि मैं मैं जो बोल रहा हूँ या मेरा मेरा जो मानना है या जो मेरी जो अंदर से मेरी जो समझ है उसको मुझे जज और वकीलों के ज़रिए समझाना पड़ रहा है। ये चीज़ें काफ़ी दुख भरी होती हैं। जब मैंने ये न्यूज़ देखी तो मुझे लगा कि मुझे इस पर ज़रूर अपने व्यूज़ शेयर करने चाहिए। तो मेरा तो as a candidate, as a aspirant और ऐसा मैंने भी गवर्नमेंट जॉब जब ली है, चाहे कोई भी जॉब हो, किसी भी इंस्टीट्यूशन में, किसी भी डिपार्टमेंट में आप जॉब कर रहे हो, लेकिन ये बात मैं यहाँ पे कंसर्न हूँ इस चीज़ से कि रिक्रूटिंग एजेंसीज़ को, कैंडिडेट्स को इतना दरबर दर नहीं करना चाहिए कि वो वकीलों और जजों की मदद से उनको समझाए कि आपने कहाँ गलती की है। उनके पास खुद पढ़े लिखे लोग हैं, खुद इतना उनके पास एजेंसीज़ के पास इतना ह्यूमन वो पावर है, रिसोर्स है उनके पास कि वो खुद वहाँ पे समझ सम, समझ सकें। अगर नहीं समझ आ रही तो उन बच्चों को बुलाया जाए, उनका ग्रीवियंस सुना जाए, उसके बाद वो खुद का टाइम लेकर उसको एनालाइज करें कि ये सच बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं, ये इनकी बात सही है कि नहीं है, उसके बेसिस पे कुछ फैसले सुनाएं। तो ये कोर्ट कचहरी के चक्करों में इस वक्त जो हुआ वो काफ़ी परेशान करने वाली न्यूज़ भी थी, का, काफ़ी राहत भरी न्यूज़ उन बच्चों के लिए भी थी जो ये कोर्ट केस जीते और कोर्ट की डायरेक्शन के बेसिस पे अब उनको mains में बैठने दिया जाएगा। तो बहरहाल फ्यूचर में अब क्या होगा, किस तरह से और बच्चों को अकोमोडेट करेगी JKPSC या नहीं करेगी, वो तो वक्त बताएगा। फ़िलहाल के लिए ये अपडेट है कि mains एग्जामिनेशन जो है वो डेफर कर दिया गया है, कोई फर्दर नोटिस नहीं दिया है अभी और वो लेटर ऑन बताया जाएगा। तो thank you for so much for watching this video and thank you so much for watching Awaken Brains. इसी तरह के अपडेट्स के लिए इस चैनल को ज़रूर Subscribe करें। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो Like, Share और Comment करना ना भूलें। God bless you all.